इलेक्शन चाणक्य की वोटर मैनेजमेंट और Election_management की ऐप की, जिसमें हम वोटर लिस्ट में जो लोग हैं उन पे 100% वर्कआउट हो उसके लिए बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम आते हैं होम पर, ठीक है। उसके बाद आता है इंपोर्ट डेटा। इंपोर्ट डेटा में आपको सारे बूथ का डेटा आप डाउनलोड कर सकते हैं और ठीक है। इसके बाद आप आते हैं एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सेम ऐसे ही डेटा एक्सपोर्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। फिर आप आते हैं अपडेट स्लाइडर। स्लाइडर में जहाँ पर जो है कैंडिडेट की डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। इंपोर्ट कॉन्टैक्ट, आपके कुछ कॉन्टैक्ट्स हैं जिनको आप लोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है समरी। समरी में आपके हम जो कास्ट वाइज कुछ बना रहे हैं, पोल वाइज बना रहे हैं, बूथ वाइज बना रहे हैं, उन सबकी रिपोर्ट्स यहाँ पर अपडेट हो जाएंगी, ठीक है। तो ये वोटर लिस्ट के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर डेवलप कर देंगे, ठीक है। ये सेटिंग है हमारी ऐप की, कुछ नॉर्मल सेटिंग्स होंगी, ठीक है। उसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट वॉलंटियर को ऐड करना। जो हमारा बूथ अध्यक्ष बनाए या फिर हम वॉलंटियर बनाए, जो हमारी ग्राउंड लेवल टीम है, जब वोटर लिस्ट और बूथ वाइज वो जाएगी, ये बूथ वाइज सिलेक्शन होगा। सपोज कीजिए हमने बूथ एक में एक वॉलंटियर को ऐड करना है, उसका नाम है राम, ठीक है। राम जाता है, उसका मोबाइल नंबर यहाँ डाल दिया, ठीक है, और यहाँ पासवर्ड आईडी। तो स्पेसिफिक क्या है कि उसको उसी बूथ का डेटाबेस दिखाई देगा अपनी वोटर लिस्ट में और वो उसी पे काम कर पाएगा। उसको सारा सेंट्रलाइज नहीं दिखेगा, सिर्फ उसी पे उतने वोटर्स के पास जाता है, उनको क्या रिमार्क देता है, क्या फीडबैक देता है, मैं आगे बताऊंगा कैसे देना है, वो सारा इसमें अपडेट करता रहेगा। तो वॉलंटियर ऐड करने का ऑप्शन है ये, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमारे माई वॉलंटियर का ऑप्शन है, इसमें जितने भी वॉलंटियर काम कर रहे हैं आपके वो यहाँ पर दिख जाएंगे, ठीक है। ये आता है कास्ट वाइज। कास्ट वाइज आप यहाँ पर कैटेगरीज डेवलप कर सकते हैं कि कितने ब्राह्मण हैं, कितने बनिए हैं, कितने अदर कास्ट के लोग हैं यहाँ पर इस क्षेत्र में, इस बूथ पर, तो वो वहाँ पर रिमार्क करता जाएगा कि इतने लोग हैं आपके पास, परफेक्ट फिगर्स आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर मैसेज कन्वे करने के लिए send message, voice call, bulk WhatsApp, ऐसे सारी चीज़ें सर्विसेज इसमें अवेलेबल हैं, ठीक है। इसके बाद हम सबसे पहले बात करते हैं डेमोन्स्ट्रेशन पे बूथ वाइज। तो हम बूथ वाइज पे एक बूथ सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब इसमें आपको ये ग्रीन वोटर दिख रहा होगा, तो ग्रीन वोटर क्या है, ये हमारा इफेक्टिव वोटर है। जैसे स्टार अगर लगा दिया और स्टार को हटा दिया, ठीक है, तो हमारा वो इफेक्टिव वोटर है, इवन वो मतलब फेवरेट वोटर है हमारा। अब हम इसको ग्रीन भी कर सकते हैं, ब्लू भी कर सकते हैं, रेड भी कर सकते हैं। अगर वो हमारा फेवरेट वोटर है, हमारा वोटर है, यहाँ पे उसका मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम कलर कर देते हैं और वो इफेक्टिव वोटर की लिस्ट में हमारे आ जाता है। That's mean वो हमारा फेवरेट वोटर है और वो हमारे इलेक्शन पे प्रभाव डालता है, ठीक है। तो प्रभावशाली वोटर को हमारा वॉलंटियर जाके रिमार्क कर देगा, हमें सेंट्रलाइज पता चल जाएगा कि ये हमारा रिमार्केबल वोटर है, ठीक है। अब हम वापस आते हैं, अब ये यहाँ पर दिखने लगा वोटर, ठीक है। इसी तरीके से हम बैक चले जाएंगे।
अब हम आते हैं आपका अल्फ़ाबेटिक में ए से जेड तक इस voter list को असेंडिंग से डिसेंडिंग ऑर्डर में आप लगा सकते हैं, ठीक है। दूसरा आप आता है फ़ोन लिस्ट, तो इसमें जो voter list में नंबर्स हैं अपडेट किए हैं हमारे वॉलंटियर्स ने, वो नंबर आप देख सकते हैं, ठीक है। फिर आता है आपका एड्रेस वाइज। एड्रेस वाइज इसको देख सकते हैं कि कौन से एड्रेस पे कौन रह रहा है, ठीक है। इसमें सर्च कर सकते हैं voter list को, ठीक है। एज वाइज भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं कास्ट वाइज। अब हमारे जो वॉलंटियर ने उसको रिमार्क कर दिया तो यहाँ पे कास्ट वाइज, यहाँ पे कौन सी किस कास्ट के, सपोज कीजिए ये नो कास्ट है, ओसी रेड्डी कोई बंदा है या नो कास्ट के लोग हैं, तो कास्ट वाइज यहाँ पर दिख जाएंगे लोग, ठीक है। अब हम आते हैं कलर वाइज। अब कलर में जैसे किसी ने व्हाइट कर दिया, किसी ने ब्लैक कर दिया, कोई ये कलर वाइज लोग हमें दिख जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। अब हम आते हैं इफेक्टिव वोटर। अब हमारा जो ग्रीन वोटर है, जो हमारा इफेक्टिव इलेक्शन को इफेक्ट कर सकता है, जो हमारा फेवरेट वोटर है, वो यहाँ पर एक बाइफर्केट तरीके से हर बूथ का दिखने लगेगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट डे होता है पोलिंग डे। पोलिंग डे पे क्या करेगा, जो हमारा बूथ एजेंट है वो क्या करेगा, हर बूथ के हिसाब से जो इफेक्टिव वोटर वोट डाल गया, नहीं डाल गया, या कोई डिफरेंट वोटर वोट डाल गया, उन सबको अपडेट करता चला जाएगा, अपडेट कर देगा। यहाँ पर ये जैसे ये इसको मैंने अपडेट कर दिया, इसको मैंने अपडेट कर दिया, तो ये वहाँ पर हमें सेंट्रलाइज दिखने लगेगा कि वोटेड और नॉन वोटेड में हम आएंगे। अब हम आते हैं वोटेड में और नॉन वोटेड में। अब हम सपोज कीजिए वोटेड को ओपन करते हैं तो वोटेड में हमारा इफेक्टिव वोटर लक्ष्मी वोट डाल गया है, ये हमें दिखने लगा, ठीक है। ये नॉन वोटेड है, नॉन वोटेड में हमें वो दिखने लगेंगे जो लोग अभी तक वोट नहीं डाले हैं। अगर कोई इफेक्टिव वोटर भी वोट नहीं डाल के गया है तो वो हमें सेंट्रलाइज पता चल जाएगा। तो इस तरीके से हमारी ऐप Election_management में बहुत बड़ी हेल्प करती है। किसी भी कैंडिडेट के लिए सेंट्रलाइज रिपोर्ट प्रोवाइड कराती है, जो बूथ लेवल पे वो अपनी इम्प्लीमेंटेशन है, अपनी कोशिशों को बढ़ा सकता है कि हमारे बूथ पे इतने लोग जो इफेक्टिव वोटर्स हैं उनका वोट नहीं पड़ा है। तो आप हमारे साथ संपर्क करके इस ऐप को अपने मैनेजमेंट में जोड़ सकते हैं, जिससे इलेक्शन आपका बेहतर तरीके से हो जाए। Thank you, bye bye.